Hello and welcome to my YouTube channel. आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं करंट अफेयर्स का। हम लोग हिंदी लैंग्वेज में 9 सितंबर 2022 का हम लोग करंट अफेयर्स के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं नेशनल करंट अफेयर्स जो न्यूज है इसके बारे में। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं N I E S B U D I I E और I S B जो है भारत के युवाओं को उद्यमशीलता कार्यक्रम प्रदान करने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर क्या हस्ताक्षर किए हैं। N I E S B U D इसका जो फुल फॉर्म है हिंदी में राष्ट्रीय उद्यमिता और लघु व्यवसाय विकास विकास संस्थान, और आई आई ई का है भारतीय उद्यमिता संस्थान, इसका जो फुल फॉर्म है। और यह जो है तीनों एन यानी कि राष्ट्रीय उद्यमिता और लघु व्यवसाय विकास संस्थान, भारतीय उद्यमिता संस्थान और इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस जो है, यह तीनों मिलकर एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं, जो कि युवाओं को विश्व स्तरीय प्रबंधन शिक्षा प्रदान करने के लिए इन्होंने एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। अगला है जो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है, उन्होंने टीबी मुक्त भारत अभियान का यह शुभारंभ करेगी। जो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है उन्होंने 9 सितंबर 2022 को जो है वर्चुअल माध्यम से टीबी मुक्त भारत अभियान का शुभारंभ करेगी। और जो है टीबी मुक्त भारत अभियान का जो उद्देश्य है पूरी तरह से 2025 में भारत से टीबी जो रोग है उसको पूरी तरह से मुक्त करना यह उद्देश्य है। अगला है जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है यू यू ललित, उन्होंने नालसा के नागरिक सेवा केंद्र का उद्घाटन किए हैं। नालसा का फुल फॉर्म है राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण, इसका फुल फॉर्म है। तो इसमें नागरिक सेवा केंद्र का उद्घाटन जो किया है अभी जो वर्तमान में है chief justice of India U U Lalit किए हैं। और इसके जो नालसा के जो हाल ही में जो कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए हैं उनका नाम है न्यायमूर्ति चंद्रचूड़। नालसा की स्थापना हुई थी 9 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे को और नालसा का मुख्यालय है नई दिल्ली में। नालसा का आदर्श वाक्य है सभी के लिए न्याय तक पहुंच। अगला है पुधुमाई पेन योजना। यह जो योजना है वह छात्राओं के लिए शुरू की गई है तमिलनाडु सरकार के द्वारा और इस योजना का नाम है पुधुमई पेन योजना। यह जो योजना शुरू की गई है तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन के द्वारा। इसमें जो है पुधुमई पेन योजना के तहत जो है सरकारी स्कूल में जितने भी पढ़ने वाली बच्चियां हैं, पांचवी से लेकर बारहवीं तक पढ़ने वाली जो छात्राएं हैं उनको सौ एक हजार रुपये की मासिक सहायता भुगतान दिया जाएगा। उनको डिप्लोमा पूरा करने तक, डिप्लोमा या स्नातक कोई भी पूरा करने तक उनको एक हजार रुपये का मासिक सहायता भुगतान किया जाएगा। यह जो योजना का नाम है पुधुमाई पेन योजना। अगला है ऐप आधारित जो टोकन फ्री टिकटिंग सिस्टम का उपयोग करने वाला जो है भारत का पहला आरआरटीएस कॉरिडोर बन गया है, यानी रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम, इसका फुल फॉर्म हो गया आरआरटीएस का। और यह जो है दिल्ली मेरठ जो है और आरआरटीएस जो है वह एक लाइन है, यानी कि इसमें स्वचालित किराया संग्रह है, प्रणाली है, जिसमें सवारियों के लिए क्यूआर कोड के साथ टिकट शामिल करेगा इसके माध्यम से। अगला है जो शिक्षा मंत्रालय है वह, वह नया जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है उसको आगे बढ़ाने के लिए है शिक्षक पर्व की शुरुआत की है। यह जो पर्व है वह शिक्षकों को सम्मानित करने और नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को आगे ले जाने के लिए मनाया जा रहा है। और इसका जो शुरुआत हुआ है शिक्षक पर्व का, वह शिक्षा मंत्रालय, सीबीएसई, एआईसीटीई और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया जा रहा है। अगला है गूगल क्लाउड पर ऑनलाइन इंश्योरेंस प्लेटफॉर्म जो बनाएगी उसका नाम है H D F C agro. H D F C agro है वह गूगल क्लाउड पर अपना ऑनलाइन इंश्योरेंस प्लेटफॉर्म बनाएगी। जो एच डी एफ सी है एग्रो जनरल इंश्योरेंस, उन्होंने घोषणा किया है कि वह इंश्योरेंस बेचने के लिए जो है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म गूगल क्लाउड को गूगल क्लाउड के साथ अनुबंधित किया है। और H D F C agro general insurance के सीईओ है रितेश कुमार और इसका मुख्यालय जो है मुंबई में स्थित है और इसका स्थापना हुआ था 2002 में। अगला है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो प्रतिमा का अनावरण होगा वह नरेंद्र मोदी के द्वारा किया जाएगा। और यह जो प्रतिमा लगाया गया है वह इंडिया गेट पर लगाया गया है, सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा, जो पीछे इस साल जो है 23 जनवरी को जो है इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस का होलोग्राम स्टैचू का अनावरण किया गया था, लेकिन इसके जगह अब अस्थायी प्रतिमा लगाया गया है। अगला है कैबिनेट है जो जो पीएम श्री योजना है उसको मंजूरी मिल गया है। यह जो शिक्षा मंत्रालय के द्वारा पीएम श्री योजना को लॉन्च किया गया था और जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है वह शिक्षक दिवस के अवसर पर यह एक मॉडल मॉडल स्कूल बनाने की एक नई पीएम श्री योजना का ऐलान किया था, जिसके तहत देश भर में मॉडल स्कूल बनाए जाएंगे अलग-अलग जगहों पर, जिसमें कि स्मार्ट कक्षा, खेल और आधुनिक अवसंरचना पर भी विशेष ध्यान दिया जाएगा। अगला है अरुणाचल प्रदेश में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास जो है चीन जो है अपना एक्स्ट्रा बटालियन को तैनात किया है। तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास जो है चीन जो है अपना एक्स्ट्रा बटालियन को तैनात किया है। अगला है सीबीडीसी से सीमा पार लेन देन के समय जो है लागत कम होगी। तो केंद्रीय बैंक की जो डिजिटल मुद्रा है सीबीडीसी, इससे सीमा पार जो लेन देन के लिए समय और लागत में कमी आएगी। और इस साल जो है सीबीडीसी को इस साल पेश किया जाना है और इस साल पायलट प्रोजेक्ट पर इसे पेश करने का प्रस्ताव दिया गया है। अगला भारत और ब्रिटेन है, वह 26 देशों के लिए रैंसमवेयर रोधी अभ्यास स्टार्ट किया है दोनों मिलकर। तो राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय है और ब्रिटेन सरकार है, वह दोनों ने मिलकर वर्चुअल साइबर सुरक्षा अभ्यास को आयोजित किया है। अगला है वारंगल है और केरल के दो शहर है, यह तीनों को उत्कृष्ट प्रयासों की मान्यता में UNESCO, UNESCO global network of learning city में यह शामिल हो गए हैं, जिसमें कि वारंगल है जो कि तेलंगाना में है और केरल का दो है, एक त्रिशूर है, एक नीलांबूर है। अगला है आई स्टेम जो है पहल ने इंजीनियरिंग, विज्ञान और प्रौद्योगिकी में महिलाओं का क्या शुभारंभ किया है। जो इंजीनियरिंग, विज्ञान और प्रौद्योगिकी में महिलाएं एक नई आई स्टेम पहल है और इस पहल का जो शुभारंभ है भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के वैज्ञानिक सचिव हैं डॉक्टर प्रविंदर मैनी ने इसे किया है। अगला है बेंगलुरु स्पेस एक्सपो 2022 का सातवां संस्करण जो है वह बेंगलुरु में आयोजित किया गया है, जो कि भारतीय विज्ञान और अनुसंधान संगठन इसरो, भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र और न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के सहयोग से इसे आयोजित किया जा रहा है। अगला हम लोग पुरस्कार से रिलेटेड न्यूज देखेंगे तो पश्चिम बंगाल को जो है संस्कृति के लिए सर्वश्रेष्ठ गंतव्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा और यह जो सम्मान मिलेगा वह 9 मार्च 2023 को बर्लिन में world tourism and aviation leader summit में यह सम्मान मिलेगा। अगला हम लोग देखते हैं कुछ जो इंपॉर्टेंट डेज मनाए गए हैं धूमधाम से इसके बारे में। तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस जो मनाया जाता है यह 8 सितंबर को यह मनाया जाता है और जो साक्षरता है वह किसी भी देश के लिए बहुत जरूरी है। अगर जितने भी देश हैं उनके नागरिक अगर साक्षर होंगे तो वह जो देश है वह जल्दी उन्नति करेगा और इसी उद्देश्य से साक्षरता बढ़ाने के उद्देश्य से ही हर साल अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है। और इस साल जो थीम रखा गया है साक्षरता दिवस का, ट्रांसफॉर्मिंग लिटरेसी लर्निंग स्पेस, यह जो 2022 का थीम रखा गया है transforming literacy learning space. UNESCO की स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस, इसके अभी एक सौ तिरानवे सदस्य हैं देश और प्रमुख है ऑड्रे अजोले। अगला हम लोग देखते हैं विज्ञान और तकनीक से रिलेटेड न्यूज़। तो नासा जो है वह मंगल ग्रह पर ऑक्सीजन को खोजा है। जो नासा है वह मंगल ग्रह पर जो है वह टिफिन के आकार का एक छोटा उपकरण को मंगल ग्रह पर भेजा है, जो कि इस उपकरण का नाम है मॉक्सी। इस उपकरण का क्या नाम है? मॉक्सी। यह जो उपकरण है वह क्या करता है कि कार्बन डाइऑक्साइड से यह ऑक्सीजन बनाता है, जैसे कि जैसे छोटा जो पौधा बनाता है कार्बन डाइऑक्साइड से ऑक्सीजन, तो उसी तरह जो है यह जो उपकरण है वह कार्बन डाइऑक्साइड से ऑक्सीजन बनाता है। अगला हम लोग नियुक्तियां के बारे में देखते हैं। तो ब्रिटेन में जो गृह मंत्री बनी है भारतीय मूल की है सुएला ब्रेवरमैन। तो सुएला ब्रेवरमैन को ब्रिटेन की नई गृह सचिव के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। अगला है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जो है एमईए, वह संजय वर्मा को कनाडा में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया है। तो कनाडा में जो है भारत के अगले जो उच्चायुक्त होंगे उनका नाम है संजय कुमार वर्मा। अगला है इंडिगो जो एयरलाइंस है वह पीटर एल्बर्स को अपना नया सीईओ नियुक्त किया है। तो जो इंडिगो एयरलाइंस है वह पीटर एल्बर्स को अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। तो यह रहा 9 सितंबर का current affairs. So thanks for watching, please like, subscribe and share my video.